वो सारे क्वेश्चन जो आपको एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। आज थोड़ा बेसिक क्वेश्चन पर भी हम बात करेंगे। और ये देखिए क्वेश्चन, ये कितने बार पूछा जा चुका है एग्जाम में, मजा आ जाएगा। सारे क्वेश्चन आपके सामने है और ये सारे क्वेश्चन हम आपको करवाने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले हम परसेंटेज, चलिए परसेंटेज का मतलब क्या है, ये देखिए परसेंटेज हिंदी में इसको हम कहते हैं प्रतिशत, प्रतिशत, ठीक है, परसेंटेज। और इसका ये सिंबल होता है परसेंटेज का, ये सिंबल है। दोस्तों एक बात ध्यान दीजिएगा कि परसेंटेज जो है ना, प्रतिशत का मतलब है सौ में वो कितना, जैसे पांच प्रतिशत यानी सौ में कितना तो पांच, यानी सौ में कितना पांच, इसका ये मतलब हुआ सौ में पांच। दस प्रतिशत का मतलब हुआ ये दस कितना में, सौ में, यानी प्रतिशत का मतलब है बट्टा में सौ। अगर मान लीजिए कि अगर पंद्रह प्रतिशत लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि पंद्रह बट्टा सौ, एक सौ में कितना पंद्रह, इसका ये मतलब है एक सौ में पंद्रह। कोई हिस्सेदारी तीस परसेंट और चालीस परसेंट का है, इसका मतलब कि अगर सौ रुपया है तो उसमें तीस रुपया आपका, चालीस रुपया किसी और का, अगर हिस्सेदारी है, पार्टनरशिप है तो। तो अब एक बात आप समझिएगा, अब आपसे एक सिंपल चीज हम आपसे पूछेंगे कि चार पांच का कितना प्रतिशत है, चार जो है पांच का कितना प्रतिशत है, चार पांच का कितना प्रतिशत है। तो इसमें पूछा किसके बारे में जा रहा है यह स्पष्ट होना चाहिए। चार पांच का कितना प्रतिशत है, चार, चार के बारे में पूछा जा रहा है और पांच के रिस्पेक्ट में, तो चार को लिख दीजिए ऊपर, पांच को लिख दीजिए बट्टा में। जिसके बारे में पूछा जाएगा उसको ऊपर और जिसके रिस्पेक्ट में पूछा जाएगा उसको नीचे। प्रतिशत के लिए करना है सौ प्रतिशत से गुना, पांच से काटा बीस बार में, बीस चौके अस्सी परसेंट हुआ। चार पांच का कितना प्रतिशत है तो अस्सी प्रतिशत। अगर यही बात आ गया क्वेश्चन ऐसे लिखा होता कि चार पांच से कितना प्रतिशत, कितना प्रतिशत कम है, चार जो है ना पांच से कितना प्रतिशत कम है, तो पहले देखो चार पांच से कितना कम है तो एक कम, एक कम किस से, पांच से। ये चार जो है एक कम किस से, पांच से, तो बट्टा में पांच लिखना है। प्रतिशत के लिए सौ से गुना, ये सौ प्रतिशत हो गया। पांच से सौ को काटे बीस बार में तो बीस प्रतिशत। अच्छा सौ से गुना नहीं, सौ प्रतिशत से गुना, ठीक है। यानी कोई भी चीज जब फ्रैक्शन में होता है सौ प्रतिशत से गुना कर देते हैं तो वो प्रतिशत में हो जाता है। देखिए जैसे मान लो कि ये तीन बट्टा पांच है, ये भिन्न में है यानी फ्रैक्शन है। अगर इसको प्रतिशत में लाना है तो सौ से गुना नहीं, सौ प्रतिशत से गुना होता है। पांच से सौ कटा कितना बार में, बीस बार में, तो बीस ते कितना हुआ साठ, और ये वाला प्रतिशत तो साठ प्रतिशत हो गया। इसका मतलब हुआ कि तीन जो है ना पांच का साठ प्रतिशत है, इसका यही मतलब है। चलिए अब एक बात समझ लीजिएगा, जरूरत पड़ेगा ए बी फॉर्मूला का, इस पर आधारित क्वेश्चन आता ही आता है एग्जाम में। ए बी फॉर्मूला क्या होता है? A plus B plus A B बट्टा सौ, ठीक है, ये भी फॉर्मूला होता है प्रतिशत में। एक बात और ध्यान रखना है इसमें कि वृद्धि रहेगा तो प्लस का चिन्ह होगा और कमी रहे, कमी तो माइनस का चिन्ह होगा, ये बात होता है। यानी वृद्धि तो प्लस और कमी तो क्या, माइनस। अब देखिए, जैसे मान लीजिए आपसे कहे अच्छा ये भी फॉर्मूला लगाएंगे कब, तो याद रहे कि जब किसी वस्तु पर लगातार दो बार घटना घटे, जब किसी वस्तु पर लगातार दो बार घटना घटे तो ए भी फॉर्मूला लगाएंगे। एक काम करो, दरवाजा बंद करो, तो एसी ठंडाएगा कैसे। याद रहे दोस्तों, जब किसी वस्तु पर लगातार दो बार घटना घटेगा तो ए बी फॉर्मूला लगाएंगे। जैसे मान लीजिए आपसे सवाल ऐसे कहे कि कोई आयत है और उस आयत के लंबाई 10% बढ़ा दिया, 10% बढ़ा दिया, चौड़ाई 5% बढ़ा दिया, यह भी वृद्धि है, तो कहेगा उसके क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा। इस आयत पर दो बार घटना घट गया है, एक बार लंबाई पर एक बार चौड़ाई पर, दो बार घटना घटा, ये भी फॉर्मूला लगा दो। ए बी फॉर्मूला, ये ए का मान, ये बी का मान, पहला वाला ए कहेंगे, चलो 10% प्लस 5%, फिर 10 गुना 5 अब बट्टा 100, अब पूरे को हम प्रतिशत में कहेंगे। चलिए ये अगर हम ये 10 5 जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा हमारा 15, अब प्लस ये देखिए 0 से 0 कटा, एक 0 हटाना है तो एक अंक बाद दशमलव हो जाएगा, यानी साढ़े पंद्रह प्रतिशत हो गया, साढ़े पंद्रह प्रतिशत, यानी साढ़े पंद्रह प्रतिशत प्लस में आया तो हम समझेंगे वृद्धि हुआ। ये ऐसे ही नहीं रहेगा, ऐसे भी रहेगा। किसी जींस का दाम पहले 20% बढ़ा दिया जाता है, ठीक, और उसके बाद उस जींस का दाम 10% घटा दिया जाता है, तो कहेगा उस व्यापार में उसे कितना प्रतिशत लाभ हुआ। पहले जींस का दाम 20% बढ़ाया, फिर 10% घटाया, तो क्या प्रभाव पड़ेगा। तो ध्यान दीजिए, फॉर्मूला तो आपका A plus B plus A B बटा सौ, ये फॉर्मूला था आपका। लेकिन एक बात और लिख दिया था मैंने कि वृद्धि तो प्लस और कमी तो माइनस। ये पहला वाला वृद्धि है तो 20 प्लस में लिखिए, और उसके बाद ये माइनस में है तो यहाँ प्लस नहीं रहेगा, माइनस दस हो जाएगा। और दोनों को गुना करके यहाँ चिन्ह लिखा गया होगा, तो एगो है प्लस में एगो माइनस में है ना, ये प्लस में ये माइनस में गुना होगा तो माइनस हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस होता है गुना होकर। अब हो जाएगा 20 गुना 10, अब बट्टा में कितना 100, दो जीरो से दो जीरो काटिए, 20 में से 10 गया तो 10, उसमें से 2 गया तो 8, प्लस में 8 आया, यानी 8% का लाभ अभी भी होगा उस व्यापार में।
उस जींस का दाम पहले 20 परसेंट बढ़ाया, फिर 10 परसेंट क्या किया, घटाया, फिर भी अभी लाभ उसको 8 प्रतिशत का होगा, ठीक है। अभी नहीं कहिएगा 20 में से 10 गया तो 10 प्रतिशत के लाभ होगा, ऑप्शन में दे ले रहेगा, अब मार के खुश मत हो जाइएगा, ध्यान दीजिए। एक चीज ये जान गए, अब आपको एक चीज और जानना है। सीपी मतलब होता है कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य, कोई वस्तु का क्रय मूल्य। एसपी का मतलब होता है सेलिंग प्राइस यानी कि विक्रय मूल्य। अब प्रॉफिट का मतलब तो जानते ही होंगे, प्रॉफिट प्लस सब लोग काम करता है, यानी प्रॉफिट यानी कि लाभ। और लॉस का मतलब तो जानते ही हैं, कोई करना नहीं चाहता है, हानि वाला काम, ठीक है। तो आप ध्यान दीजिएगा, सीपीएसपी प्रॉफिट एवं लॉस, इस चीज को जान लेना है। और एक चीज जान लेना है, भाव का केस, ठीक है ना, भाव का केस किसको कहेंगे। और एक जान लेना है अमाउंट, अमाउंट का केस, भाव का केस और अमाउंट का केस, दो चीज जान लीजिए और बस हो गया बात आपका खत्म। दोस्तों सीपी किसको कहते हैं? क्रय मूल्य, जिस रेट से कोई वस्तु खरीदा जाता है क्रय मूल्य हो गया। और विक्रय मूल्य, जिस रेट से कोई वस्तु बेचा जाता है विक्रय मूल्य हो गया। जैसे मैंने कोई साइकिल बेच दिया 2000 में तो उसका विक्रय मूल्य 2000 हो गया। प्रॉफिट कब होगा? प्रॉफिट जब कोई वस्तु कम में खरीद कर ज्यादा में बेचेंगे तो प्रॉफिट होगा यानी लाभ होगा। और लॉस कब होगा? ये लॉस तो लॉस तब होगा जब कोई वस्तु ज्यादा में खरीद कर कम में बेच देंगे। ज्यादा में खरीदे थे या कम में बेचेंगे, हानि होना ही है। अब एक चीज आपको समझना है, वो ये समझना है कि भैया भाव का केस क्या होता है और अमाउंट का केस क्या होता है। तो याद रहे कि जब, जब सीपीएसपी और प्रॉफिट लॉस को केवल वस्तु के रूप में दर्शाया जाएगा तो भाव का केस हो जाएगा। ध्यान दीजिए, जब सीपी एसपी तथा प्रॉफिट, प्रॉफिट एवं लॉस को, लॉस को, लॉस को वस्तु के रूप में, वस्तु के रूप में दर्शाते हैं, ये जानना बहुत जरूरी है। सुनिए, दर्शाते, दर्शाते हैं तो उसे भाव का केस कहा जाता है, कहा जाता है।
ये क्या समझे? जब सीपीएसपी तथा प्रॉफिट एवं लॉस को वस्तु के रूप में दर्शाते हैं तो उसे भाव का केस कहा जाता है। मतलब अगर उस सवाल में रुपया का जिक्र नहीं हो रहा हो, रुपया का चर्चा हुआ ही नहीं है, तो वो हो गया वस्तु का केस, भाव का केस हो गया। इसमें प्रतिशत लाभ या प्रतिशत हानि हमेशा एसपी पर निकलेगा। जैसे मान लो कोई व्यक्ति दस आम खरीदा, दस आम खरीदा और बारह आम बेचा, बारह आम बेचा, मैंने रुपया तो नहीं बोला इसमें, मैंने क्या कहा, एक एक व्यक्ति दस आम खरीदा बारह आम बेचा, तो इसमें पूछेगा कि प्रतिशत लाभ हानि क्या होगा। इसमें रुपया नहीं बोला मैंने, दस आम खरीदा बारह आम बेचा। इसका अब यह समझना है कि जितने पैसा में उसने दस आम खरीदा उतना पैसा में बारह आम बेचा। खरीदा वो दस से, अब बेचे गया तो उतना में बारह बेच दिया, इसका मतलब उसको घाटा लग गया। तो अब जो घाटा होगा यानी प्रतिशत हानि होगा, उस हानि को निकालेंगे हम हानि, अब बट्टा में एसपी लिखेंगे, अब प्रतिशत के लिए सौ प्रतिशत से गुना करेंगे, ऐसे, ये ध्यान रखिएगा। तो ये कब करते हैं हम लोग? भाव के केस में। भाव के केस में क्या करते हैं हम लोग कि प्रतिशत लाभ अगर निकालना हो तो हम ऊपर में लिखते हैं लाभ, बट्टा में लिखते हैं एसपी और सौ प्रतिशत से गुना। अगर प्रतिशत हानि निकालनी हो हमको तो हम ऊपर में लिखते हैं हानि, नीचे में लिखेंगे एसपी और गुना सौ प्रतिशत। तो ये होगा आपका भाव के केस में। कब होगा दोस्तों? भाव के केस में। भाव के केस में प्रतिशत लाभ और हानि हमेशा एसपी पर निकलेगा। जबकि अगर रुपया का चर्चा हो रहा है तब हो जाएगा वो अमाउंट का केस, और अमाउंट के केस में अगर प्रतिशत लाभ निकालना हो तो आप ऊपर लिखेंगे लाभ, नीचा में सीपी और गुना सौ, ये आ जाएगा प्रतिशत में। अगर आपको प्रतिशत हानि निकालनी हो तो ऊपर में लिखेंगे हानि, बट्टा में लिखेंगे सीपीए, सीपी और गुना कर देंगे सौ प्रतिशत, ये हो जाएगा। ये कब होगा? अमाउंट के केस में। अमाउंट के केस में, अमाउंट के केस में ये चीज होगा। तो इस बात को ध्यान में रखना है कि भाव का केस क्या होता है और अमाउंट का केस क्या होता है, ये चीजें आपको जानना जरूरी है। जब सवाल में रुपया का चर्चा हो जाएगा तो अमाउंट का केस हुआ, लेकिन जब केवल वस्तु का चर्चा होगा तो भाव का केस हुआ। अब जैसे कह दे कि राम जो है राम के पंद्रह वस्तु का क्रय मूल्य कह देगा, पंद्रह वस्तु का क्रय मूल्य, पंद्रह वस्तु का क्रय मूल्य उसके बीस वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है। पंद्रह वस्तु का क्रय मूल्य बीस वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है। इस सवाल में मैंने रुपया बोला ही नहीं, मैंने क्या कहा कि पंद्रह वस्तु का क्रय मूल्य बीस वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो प्रतिशत लाभ या हानि क्या होगा। इसमें रुपया मैंने बोला नहीं बोला, और प्रतिशत लाभ हानि पूछ लिया। इसका मतलब है कि जब रुपया नहीं है तो यह भाव का केस है। भाव के केस में प्रतिशत लाभ हानि हमेशा एसपी पर निकलेगा, ध्यान दीजिएगा। अब आपको यह सोचना है कि पंद्रह वस्तु का क्रय मूल्य बीस वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है। इसका यह मतलब कि जितना पैसा में वो पंद्रह वस्तु खरीदा था ना, उतना में वो बीस गो बेच दिया। देखिए कितना काबिल है, खरीदा पंद्रह है या बेच दिया बीस गो, हानि हो गया पांच गो के, लीजिए, हाँ हानि हो गया उसको पांच वस्तु का। अब पांच वस्तु का हानि हुआ तो भैया प्रतिशत हानि कैसे निकालिएगा? ऊपर में लिखिएगा हानि या नीचा में एसपी, सीपी ना, हाँ, यहां लिखिएगा एसपी कितना बीस, अब प्रतिशत के लिए सौ प्रतिशत से गुना, पांच से कट दिया चार बार में, या चार से काट दिया पच्चीस बार में, ऐसे भी तो काट देते बीस पच्चीस सौ पच्चीस पच्चीस, ऐसे भी हो गया पच्चीस परसेंट, कोई दिक्कत नहीं। ये पच्चीस परसेंट की हानि हो गया इस व्यापार में उसे, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना है। चलिए आते हैं छोटे सवाल पर, और जो चीजें बताएं उस पर कुछ क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। देखिए साठ का पंद्रह प्रतिशत क्या होगा, ये कौन बड़का बात है, साठ का पंद्रह प्रतिशत मतलब बट्टा में सौ, जीरो से जीरो कट गया। चलिए ऐसे भी काट देते, जीरो से जीरो, पांच से काटे पांच तीन पंद्रह, पांच दूना दस, अरे दो तिहाई छह, तीन तिहाई नौ, ठीक है। चलिए अब अगर आप चाहते, अगर आप थोड़ा सा तेज हैं, अगर आपको पता है कि पंद्रह परसेंट के मान कितना होता है, तो साठ का पंद्रह परसेंट यानी तीन बट्टा बीस लिखते, बीस तिहाई साठ, तीन तिहाई नौ आपका आंसर। अब ये पंद्रह परसेंट का मान आप याद करिएगा तब ना इसे बनाइएगा, याद कर लीजिएगा। अगला तीसरा देख लीजिए, कहता है एक संख्या का पैंतीस प्रतिशत इक्यानवे है, संख्या क्या है? संख्या एक्स मान लिए, इसका पैंतीस प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत कितना है? इक्यानवे है। आइए तो x गुना ये पैंतीस प्रतिशत का मतलब हुआ बट्टा में सौ, अब बराबर हुआ इक्यानवे। अब दोस्तों अगर हम काटते हैं सात से तो पांच बार में, सात से तो तेरह बार में, अब जाके उधर गुना हो जाएगा, पांच से इधर सौ को काट दीजिए ना, पांच से सौ को काट दीजिए बीस बार में। अब x की वैल्यू तेरह दूना छब्बीस, दो सौ साठ हो गया। दो सौ साठ कहाँ है? ऑप्शन बी में है।
अगला सवाल आइए जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन, छोटा छोटा क्वेश्चन है प्यारा सा। एक संख्या का बत्तीस प्रतिशत छप्पन है, वह संख्या कितनी होगी? एक संख्या का बत्तीस प्रतिशत कितना है भैया? छप्पन है। तो x बत्तीस प्रतिशत मतलब बट्टा में सौ बराबर हुआ छप्पन। आठ से काट दिया तो चार बार में, आठ से काट दिया तो सात बार में, चार से काट दिया तो पच्चीस बार में, और x की वैल्यू पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर। अरे पच्चीस इधर भाग में बराबर के उधर गया तो गुना में हुआ एक सौ पचहत्तर कहां है? ऑप्शन सी में। आइए अगला सवाल देख लीजिए, मतलब इतना आसान क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है, इस बात को याद रखिएगा। तो शुरुआत है हमारा, अगली वीडियो में इसका लेवल हम और बढ़ाएंगे, अभी भी और इसमें लेवल बढ़ने वाला है। अयस्क में पच्चीस प्रतिशत सीसा है, अयस्क में पच्चीस प्रतिशत सीसा है। अस्सी किलोग्राम सीसा पाने के लिए कितने किलोग्राम अयस्क की जरूरत होगी? मान लेते हैं कि एक्स किलोग्राम अयस्क की जरूरत होगी, और जो अयस्क है उसमें पच्चीस प्रतिशत सीसा होगा, तो एक्स का पच्चीस प्रतिशत बराबर हमको अस्सी केजी लाना है। पच्चीस प्रतिशत सीसा कहता है कि कितना किलो अयस्क रहेगा जो आपका अस्सी किलो सीसा आ जाएगा, जबकि सीसा पच्चीस प्रतिशत रहेगा। इसका मतलब कि हमने माना कि एक्स केजी अगर अयस्क होगा तो एक्स केजी का पच्चीस प्रतिशत हमारा अस्सी किलो आ जाएगा। अब देखिए तो एक्स का मान अब निकल जाएगा, एक्स पच्चीस परसेंट का मान एक बट्टा चार बराबर अस्सी, तो एक्स की वैल्यू कितना हो गया आठ चौके बत्तीस, तीन सौ बीस, तीन सौ बीस कहाँ है? ऑप्शन डी में, तीन सौ बीस किलो। अगला छठा देखिए, इस सवाल तो बवाल मचा दिया है, इतना बार आया है। कहता है सवाल, एक चुनाव में दो प्रत्याशी में से एक को चालीस प्रतिशत मत मिले और वह सौ मतों से हारता है, मतों की कुल संख्या क्या है? कहता है एक चुनाव में, एक चुनाव में दो प्रत्याशी, दो प्रत्याशी में से एक को चालीस प्रतिशत मत मिला, दो प्रत्याशी है, एगो को मिला है चालीस प्रतिशत मत, तो दूसर का ले लिया होगा साठ प्रतिशत, और कहता है कि सौ मत से हारता है। अब बताइए जो चालीस परसेंट प्राप्त किया उस सौ मत से हारा, तो चालीस परसेंट प्राप्त किया तो हारा होगा कितना से जानते हैं? हारा होगा ही चालीस चालीस साठ में कितना का अंतर, बीस प्रतिशत का, तो हारा है बीस प्रतिशत से, बीस प्रतिशत से हार गया, लेकिन हारा है कितना, एक सौ से, तो बीस पच्चीस सौ, अगर टोटल वोट निकालना है तो सौ परसेंट का मान निकालिए, तो बीस का ही पांच गुना होता है तो सौ का पांच गुना कितना हुआ, पांच सौ, पांच सौ वोट पड़ा है टोटल, ऑप्शन ए हो जाएगा। टोटल वोट की संख्या कितनी, पांच सौ। हाँ, अगला ये सतमा, यहां छठा, एक विद्यालय में लड़कों का दस परसेंट लड़कियों की संख्या के एक बट्टा चार के बराबर है, तदनुसार उस विद्यालय में लड़कों तथा लड़कियों का अनुपात क्या होगा? एक विद्यालय में लड़का और लड़की की संख्या बोला है कि लास्ट में विद्यालय में लड़कों तथा लड़कियों का अनुपात क्या होगा।
एक विद्यालय में लड़कों का 10 परसेंट, लड़का के जो 10 परसेंट है ना, वो लड़की के एक बट्टा चार के बराबर है। दोस्तों बी गुना 10 परसेंट का मान वन बाई टेन होता है, अब बराबर जी गुना वन बाई फोर है। अब आपको क्या करना है, बी बट्टा जी लिख लेना है और चुपचाप उधर दस को भेज देना है, नीचे में है ऊपर गया जी उधर गुना में इधर आया तो भाग में, और दस भाग में उधर गया गुना में, बट्टा में चार। दस और चार को काटेंगे तो पांच बाई दो यानी पांच अनुपात दो आपका आंसर तैयार है। पांच अनुपात दो कहाँ, ऑप्शन बी में। अगला सवाल, अच्छा मिस्टेक मत करिएगा, एग्जाम में एक उल्टो देल रहेगा, दो अनुपात पांच देल रहेगा। देखिए नेक्स्ट क्या कहता है, एक कार्यालय में 40 प्रतिशत महिला कर्मचारी है, उनमें से 40 प्रतिशत महिला और 60 प्रतिशत पुरुष ने मेरे पक्ष में मतदान किया, तदनुसार मेरे मतों का प्रतिशत कितना रहा। सवाल कहता है कार्यालय में 40 प्रतिशत महिला कर्मचारी है, उनमें से 40 प्रतिशत महिला और 60 प्रतिशत पुरुष ने मेरे पक्ष में मतदान किया, तदनुसार मेरे मतों का प्रतिशत कितना है। अच्छा एक बात बताइए, एगो अभी चुनाव वाला सवाल पढ़े थे जिसमें 100 मत से हारा था, तो उसमें एक रियल संख्या दिया हुआ था, 100, अढ़ाई सौ, दो सौ, पांच सौ, डेढ़ सौ कुछ भी रहे, लेकिन जब सवाल में रियल में कोई भी संख्या नहीं दिया हुआ है तो 100 मान के सवाल बना लीजिए, परसेंटेज का सवाल हमेशा बन जाएगा। एक कार्यालय में टोटल पूछा है, एक कार्यालय में 40 प्रतिशत महिला कर्मचारी है, तो टोटल आप मान लीजिए, टोटल आप 100 मानिए, 100 इसलिए मानेंगे ना कि 100 मानिएगा तो ऊपर 40 परसेंट और 60 परसेंट निकालना आसान रहेगा। 40 परसेंट महिला है, इसका मतलब कि महिला की संख्या 100 का 40 परसेंट मतलब 40। तो इतना बात हम लोग अब जान गए कि भैया पुरुष के जो संख्या होगा, जब महिला 40 तो पुरुष हो गया 60। अब कहता है उनमें से 40 प्रतिशत महिला और 60 प्रतिशत पुरुष ने मेरे पक्ष में मतदान किया। पहले बोला एक कार्यालय में 40 प्रतिशत महिला कर्मचारी है, 40 प्रतिशत अगर 100 गो होगा तो 40 गो महिला 60 गो पुरुष। उसके बाद कहता है 40 प्रतिशत महिला और 60 प्रतिशत पुरुष ने मेरे पक्ष में मतदान किया, तद, तदनुसार मेरे मतों का प्रतिशत कितना है। सुन लीजिए, इसका 40 परसेंट महिला मतदान करेगी, टोटल महिला 40 है ना, तो पूरा महिला करती तब तो 100 परसेंट महिला हुई, तो 40 का 40 परसेंट महिला मतदान किए, परसेंट का मतलब बट्टा में 100, या यूं कहें इसको नहीं लिखें बट्टा में 100 तो भी काम चलेगा। 40 गो महिला थी, इसका 40 परसेंट महिला, तो 40 का 40 परसेंट कितना होगा, प्रतिशत से दो जीरो कटेगा, चार चौका सोलह गो महिला। अब पुरुष जितना है उसका 60 परसेंट पुरुष मतदान किया मेरे पक्ष में, तो टोटल इतना मतदान किया, प्रतिशत से दो जीरो काट दिए सोलह गो महिला, प्रतिशत से दो जीरो काट दिए छत्तीस गो पुरुष, सोलह छत्तीस जो ये लोग मतदान किया मेरे पक्ष में, टोटल कितने लोग में, एक सौ में से। अब प्रतिशत में अब लाना है तो सौ प्रतिशत से गुना कर लीजिए। अब ये चार चौका सोलह, अब वो छत्तीस, तो सोलह और छत्तीस हो गया कितना, बावन, छः छः बारह के दो चार एक पाँच बावन, तो ये हो गया आपका बावन और बट्टा एक सौ प्रतिशत के लिए सौ प्रतिशत से गुना, सौ से सौ कटा बावन प्रतिशत आपका क्या हुआ आंसर, कहाँ है, ऑप्शन डी में है भैया। आइए अगला सवाल जरा देख लीजिए। कहता है जब एक साइकिल का मूल्य 20 प्रतिशत कम किया गया तो बिक्री की बिक्री की गई साइकिलों की संख्या 20 प्रतिशत बढ़ जाती है, तदनुसार हाँ तो दुकान की बिक्री पर क्या प्रभाव पड़ा। एक बार 20 परसेंट कम हुआ, एक बार 20 परसेंट बढ़ गया, साइकिल पर दो बार घटना घट गया। ये भी फॉर्मूला लगा दीजिए, ये भी फॉर्मूला आपको याद है, पहला वाला ही 20 है कम तो माइनस में लिखेंगे, फिर 20 प्लस में लिखेंगे, फिर माइनस 20 गुना 20 और बट्टा में हम 100 लिखेंगे प्रतिशत में, प्लस 20 माइनस 20 जीरो हो गया। अब दो जीरो से हम यहाँ काट देते हैं, दो जीरो माइनस में चार प्रतिशत यानी चार प्रतिशत का गिरावट आया, कमी आया, चार प्रतिशत कमी कहाँ है, ऑप्शन ए में। आइए अगला सवाल आ जाइए ना, देखिए तो जरा, कहता है कोयले के मूल्य, कोयला का मूल्य 20 परसेंट बढ़ता है तो उपभोग कितना प्रतिशत कम कर दे कि उसके खर्च पर बढ़ोतरी ना हो। ऐसा सवाल जब भी होता है, देखिए इसमें दो बार घटना वाला बात नहीं है, एक ही जगह है। इसमें क्या हुआ है, कोयला का मूल्य बढ़ा है तो उपभोग में कितना प्रतिशत कमी किया जाए कि खर्च पहले जितना ही रहे। सोचिए ना, अगर किसी चीज का दाम बढ़ जाएगा और खाना आप कम नहीं करिएगा तो बजट बढ़ जाएगा कि नहीं। लेकिन अगर आप तेज आदमी हैं, अगर किसी चीज का सामान का दाम अगर बढ़ गया है तो तनी खानाइए कम कर दीजिए। हाँ भाई, इतना ना कम कर देना कि मर जाना भूखे। खानाई कम कर दीजिएगा, खपत कम कर दीजिएगा तो खर्च पहले जितना रह सकता है। बात है समझ में? तो वही बात कर रहा है कि कोयला के दाम 20 परसेंट बढ़ा है, खपत कितना कम करे कि खर्चा उतने रहे। तो एक काम करो, 20 परसेंट बढ़ा है ना तो खाली मूल्य ही देखना है कि बढ़ा है कि घटा। अगर मूल्य बढ़ेगा तो खपत में कमी पूछबे करेगा। तो मूल्य बढ़ा है तो 20, तो यह 20 को 100 में नीचा जोड़ के लिखिए, प्रतिशत के लिए 100 प्रतिशत से गुना करिए। अब लीजिए ऊपर 20 और नीचा हुआ 120, प्रतिशत के लिए तो 100 प्रतिशत से गुना हुआ, बीस छह के बीस से एक सौ बट्टा छः, छः का आधा तीन, सौ का आधा पचास, अरे पचास बट्टा तीन प्रतिशत बोले तो सोलह पूर्णांक दो बट्टा तीन प्रतिशत आपका आंसर हुआ। सोलह पूर्णांक दो बट्टा तीन ये आ जाएगा ऑप्शन बी, इसको दो में तीन से भाग दीजिएगा तो ये आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए, मुझे उम्मीद है कि आपको आया होगा आसानी से समझ में। अच्छा, धुरीना पर जो एनटीपीसी का कोर्स चल रहा है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दिया हुआ है, वहां से आप सीख सकते हैं कि कैसे वहां कोर्स लेना है, कैसे देखना है। यूट्यूब पर आपका क्लास हमेशा चलते रहेगा। अगर जिनको यूट्यूब पर पढ़ना है पढ़ सकते हैं, जिनको धुरीना पर पढ़ना है वहां भी पढ़ सकते हैं, जहां दोनों, जिनको दोनों जगह पढ़ना है दोनों जगह पढ़ सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you, best of luck.